हेलो दोस्तों, मेरा नाम अशोक है और आप देख रहे हैं YouTube channel Seed IT Solution. आज की इस वीडियो में बात होने वाली है दोस्तों टीसीएस की तरफ से जो कुछ नई अपॉर्चुनिटीज आई हुई है उसके बारे में। हाल ही में टीसीएस ने off campus full time hiring का नोटिफिकेशन निकाला हुआ है और एक नया पोर्टल लॉन्च किया हुआ है जहां पे आप लोग टीसीएस में इंटर्नशिप करने के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसी के बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात हो रही होगी। वीडियो पसंद आएगी लाइक करिएगा। व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप को अगर आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, उसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पे आपको इस तरह के अपडेट देखने के लिए मिलते हैं। दोनों अपॉर्चुनिटी के बारे में वन बाय वन बात करेंगे, लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं दोस्तों कि अगर आप टॉप 500 कंपनी में अपनी प्लेसमेंट पाना चाह रहे हैं तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप में से कोई भी, चाहे वो फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हो चाहे वो फाइनल का स्टूडेंट हो, एक कोडिंग कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकता है जो कि बिल्कुल फ्री है। बिगनर लेवल का सी, सी प्लस प्लस में भी आप इसकी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो और 500 से ज़्यादा कंपनियां इंटर्न के लिए यहाँ पे हायर करने वाली है। ये टेस्ट दोस्तों जनवरी के एंड पे होने वाला है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिलेगा। साथ में आप लोगों को इसमें फ्री कोर्सेज भी मिलने वाले हैं। आपको इस डिस्क्रिप्शन पे जो लिंक मिलेगा दोस्तों उसमें जरूर अप्लाई करिएगा, क्योंकि इसमें जिस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे ना वो आप लोगों को आगे दूसरी कंपनी को क्रैक करने में भी काफी ज्यादा मदद करने वाले हैं। हर चीज फ्री है, जल्द से जल्द उसमें अप्लाई कर दीजिएगा। चलिए डिटेल में अब हम बात करने वाले हैं टीसीएस की अपॉर्चुनिटीज के बारे में। टीसीएस की तरफ से दोस्तों जो रोल निकला हुआ है वो है टीसीएस बीपीएस हायरिंग का। आप यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई करने की जो लास्ट डेट यहाँ पे बताई गई है वो है 20 जनवरी 2023। तो 20 जनवरी के पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा। जो टेस्ट यहाँ पे होगा दोस्तों वो होने वाला है 3 फरवरी को, बीपीएस का रोल है दोस्तों। और यहाँ पे बात कर लीजिए कौन से ब्रांच वाले इसमें एलिजिबल होने वाले हैं, तो दोस्तों जो student arts, commerce, science graduates हैं 23 बैच के, वो इसमें पास आउट होने, उसमें इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 23 बैच के आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस बैकग्राउंड वाले, मतलब बीएससी, बीसीए वाले भी इसमें चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और अगर बात कर ली जाए अप्लाई कैसे करना है, तो टीसीएस नेक्स्ट पोर्टल पे आप लोगों को सबसे पहले लॉगिन करना पड़ेगा और वहां से आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वहां पे आपको बीपीएस का रोल सेलेक्ट करना पड़ेगा। कैसे इस पर रजिस्ट्रेशन करते हैं, डिटेल वीडियो मैंने पहले बनाई हुई है, तो उस वीडियो का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा दोस्तों। और यहाँ पे याद रखिए कि ये आपका इन सेंटर इसमें आपको देना होगा, मतलब आपको दोस्तों जाना पड़ेगा टीसीएस आईएन का जो भी आपके घर के आसपास सेंटर होगा वो आप चूज कर लीजिएगा और वहां पे आप लोग को ये ऑफलाइन एग्जाम देना पड़ेगा। बात कर लीजिए दोस्तों कैसे आप इसमें अप्लाई करेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको एक बार बता देता हूं। 23 बीकॉम, बीए, बीएससी के स्टूडेंट, बीबीए, बीबीएम, बीएफ, बीबीआई के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जो कि दोस्तों आ, इंडिया के किसी कॉलेज से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं वो इसमें एलिजिबल होने वाले हैं। और फुल टाइम आपने कोर्स किया तो आप इसमें सेलेक्ट हो पाएंगे। और यहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि यहाँ पे बैकलॉग्स, अभी यहाँ पे ये बताया गया है दोस्तों कि एक बैकलॉग ये अलाउ कर रहे हैं आपको, और किसी भी तरह का गैप की बात कर ली जाए तो 2 साल तक का गैप ये अलाउ कर रहे हैं। और इसके अलावा जो एज है वो 18 साल से लेकर 28 साल के बीच में होनी चाहिए। बात कर ली जाए टेस्ट किस तरह का होगा, टेस्ट में क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो बेसिकली दोस्तों टेस्ट में ना जो राउंड होगा उसमें न्यूमेरिकल एबिलिटी, वर्बल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी की क्वेश्चन आपसे पूछे जाने वाले हैं। और अगर आपको कोई डाउट है दोस्तों इस पर तो एफएक्यू सेक्शन आपके पास यहाँ पे ओपन है, एफएक्यू सेक्शन में आप आके सारी चीजें एक बार देख सकते हैं। तो मैं चाहूंगा दोस्तों आप अपने बीबीए, बी बी एस सी और बी कॉम के स्टूडेंट के साथ इसे शेयर करें, क्योंकि दोस्तों आ, उन लोगों को कई बार यह होता है कि अपॉर्चुनिटी इस तरह की आती है लेकिन पता नहीं रहता है, तो आपका एक शेयर उन्हें काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे इसका मैंने दे दिया है, जिसके थ्रू आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों एक और चीज़ मैं बता दूं, हाल ही में लॉन्च किया है अभी इंडिया में, जहां पे आप टीसीएस पे इंटर्नशिप करने के लिए अप्लाई भी कर पाएंगे। आने वाले समय पे दोस्तों टीसीएस इंटर्न रोल के लिए भी इसी प्लेटफॉर्म से हायर करने वाला है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं accelerate your career with TCS internship नाम से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। इंटर्न विद टीसीएस आप यहाँ पे देख सकते हैं कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों ऐसे स्टूडेंट जो कि एक अच्छे कॉलेज से अच्छे एकेडमिक्स में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, एकेडमिक्स लाए हुए हैं, मतलब जिनका परसेंटेज अच्छा रहा है, वो इसमें एलिजिबल हो पाएंगे। 21-22 बैच वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। प्रोग्राम का नाम है दोस्तों ACE करियर डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो कि दोस्तों टीसीएस में आप लोगों को हायर करेंगे और आप लोगों को इसमें फुल टाइम अपॉर्चुनिटी भी इसके बाद मिल सकती है। और इसमें दोस्तों आप लोगों को काफ़ी अच्छा पैकेज भी ऑफर किया जाएगा। टीसीएस में आपको सेवन प्लस एलपीए का पैकेज ऑफर इसमें होगा। अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा दोस्तों। आप इसके बाद आना है इस वाले प्लेटफॉर्म पे, यहाँ पे आपको रीड मोर पे क्लिक करना है और इसके बाद इसमें अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, जिसके थ्रू आपको इसमें अप्लाई कर देना है। तो I hope दोस्तों आपको दोनों अपॉर्चुनिटी पसंद आई होगी। दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका एडवांटेज उठा पाएँ। Thank you so much दोस्तों।